नमस्कार साथियों, आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं मासिक परीक्षण माह जुलाई विषय भौतिकी का, जो कि 12th class का है। इसका टाइमिंग आपको बताया गया है 45 मिनट और जो टोटल अंक बताए गए हैं वो है 25 मार्क के। तो साथियों, यहाँ पर सभी प्रश्नों के आंसर आपको दिए जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर पहला प्रश्न है, एक कूलाम में कितने आवेश होते हैं? तो आपको सूत्र मालूम होता है कि Q बराबर क्या होता है, N E होता है। इस सूत्र के अनुसार एक कूलाम में आवेश की मात्रा निकालने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर से इस E को इधर पक्षांतर कर देते हैं तो सूत्र हो जाता है Q by E equal N। इससे हमको Q की जगह रख देना है एक और E की जगह जो उसका वैल्यू होता है वो रख देंगे एक दशमलव छः गुणा दस घात माइनस उन्नीस। और ऐसा करने से हमको जो आंसर मिलेगा वो यहाँ पर हमने बताया है, एक कूलाम में छः दशमलव दो पाँच गुणा दस की घात अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होते हैं और यही इलेक्ट्रॉन क्या कहलाते हैं, आवेश कहलाते हैं। इसके बाद हम इसका प्रश्न क्रमांक दो देखते हैं। तो प्रश्न क्रमांक दो हमारा क्या कहता है, विद्युत धारिता का विमीय सूत्र लिखिए। तो विद्युत धारिता का विमीय सूत्र लिखने एकदम आसान है, सूत्र आपको मालूम होना चाहिए। तो कि सूत्र क्या होता है, धारिता का C equal होता है Q by V। और इस सूत्र के अनुसार यदि आपको Q का वैल्यू मालूम है, V का वैल्यू मालूम है विमीय सूत्र में, तो आप आसानी से विद्युत धारिता का विमीय सूत्र निकाल सकते हो। हमने यहाँ पर उसको भी बताया है। देखिए, विद्युत धारिता का जो विमीय सूत्र होता है वो होता है m minus one L minus two T four A minus A sorry A two. अब उसको हमने इस सूत्र की सहायता से भी बताया है कि C equal क्या होता है, Q by we, और Q आवेश होता है जिसका वैल्यू होता है विमीय सूत्र में A T, और V विभव या विभवांतर होता है जिसका विमीय सूत्र होता है M L two T minus three A minus one. और ये जो नीचे वाला भाग है ये जब ऊपर जाता है तो तीन सभी के चिन्ह बदल जाते हैं। तो यहाँ टी माइनस थ्री है, इस टी से जुड़ करके टी फोर हो जाता है, ए इस माइनस वन है ऊपर जाके टू हो जाएगा और ये दोनों ऊपर जाके माइनस हो जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं इसका प्रश्न क्रमांक तीन। तो प्रश्न क्रमांक तीन क्या है, स्थिर विद्युत में Q1 one plus Q two बराबर जीरो क्या दर्शाता है? तो साथियों, चूंकि आप देख सकते हो कि Q1 क्या है, आवेश है, Q2 भी क्या है, आवेश है। तो दो आवेशों से मिलकर के एक निकाय बन रहा है और जिनका कुल योग जो है क्या बता रहा है, जीरो। तो इसका जो आंसर होगा वो किस रूप में होगा, हमने उसको भी लिख रखा है। तो आइए बताते हैं।
स्थिर विद्युत में Q1 one plus Q two बराबर जीरो आवेशों के निकाय का योग शून्य है को दर्शाता है, अर्थात विद्युत की स्थिर अवस्था को ये क्या कर रहा है, प्रदर्शित करता है। सिंपल है, चूंकि वैल्यू शून्य है इसका मतलब विद्युत जो है किस अवस्था में है, स्थिर अवस्था में है। इसके बाद हम आते हैं इसका क्वेश्चन नंबर फोर में। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, सेवन एन फोर्टीन में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, इस पर आवेश की गणना कीजिए। तो आपको साथियों मालूम है कि कोई भी तत्व जो है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों के योग से ही उसके परमाणु भार निश्चित होते हैं। परमाणु क्रमांक जो है प्रोटॉनों की संख्या पर निर्भर करता है, लेकिन परमाणु भार जो है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तीनों के योग के बराबर होता है। तो यहाँ पर चूंकि यहाँ पर सात जो है नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक है, अतः प्रोटॉनों की संख्या भी सात होगा और इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी सात ही होगा। और हम जानते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन में आवेश की जो मात्रा होती है मिनिमम कम से कम होता है एक दशमलव छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस। तो चूंकि यहाँ सात इलेक्ट्रॉन है या सात प्रोटॉन है, तो इस सात से हम क्या कर देंगे, एक इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है उसका मल्टीप्लाई कर देंगे। हमने उसका आंसर भी यहाँ लिख रखा है। देखिए सात एन फोर्टीन में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं तथा प्रत्येक इलेक्ट्रॉन पर आवेश की जो मात्रा होती है वो कितना होता है, एक दशमलव छः गुणा दस की घात उन्नीस होता है। अतः सेवन एंड फोर्टीन में कुल आवेश जो है वो कितना होगा, seven into one point six into ten to power minus nineteen. और जब इस सेवन का इस वन पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन सेवन जो होता है वन हंड्रेड ट्वेल्व, तो ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा eleven point two into ten to power of minus nineteen coulomb में। इस प्रकार से ये होता है आपका क्वेश्चन नंबर फोर। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है, निम्न बिंदु आवेशों के कारण विद्युत क्षेत्र रेखाएं खींचिए। तो साथियों विद्युत क्षेत्र रेखाएं खींचना एकदम आसान है, लेकिन आपको इसको समझना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए Q जो है क्या है, वो जीरो से छोटा है, जबकि दूसरे वाले में Q जो है जीरो से बड़ा है। अब छोटा कौन होता है, छोटा होता है जिस पर ऋणावेश हो, और जो बड़ा होता है वो क्या होता है, जीरो से बड़ा होता है। तो यहाँ पर हमने उसको प्रदर्शित करने का प्रयास किया है। Q जो कि छोटा है शून्य से, अर्थात वो क्या हो जाएगा, माइनस क्यू आवेश हो जाएगा, और माइनस क्यू आवेश मतलब ऋणावेश, और जो Q zero से बड़ा है वो क्या हो जाएगा, धनावेश हो जाएगा। और इसका जो चिन्ह है वो आपको दर्शाने की ज़रूरत एकदम सिंपल है, ये ऋणावेश है तो ऋणावेश जो है हमेशा किसी भी दिशा में हो, ये केवल आवेश को क्या करता है, ग्रहण करने का प्रयास करेगा। मतलब इसमें जो चिन्ह होगा वो आते हुए प्रतीत होगा। जो ऋणावेश है वो केवल आवेश को लेता है, जबकि धनावेश क्या करता है, आवेश देता है। तो इसमें जो चिन्ह होगा वो बाहर निकलते हुए होगा। बस इतना ही आपको करना है। जो आ रहा है वो आपका क्या है, माइनस, और जो जा रहा है वो क्या है, प्लस, मतलब प्लस देगा और माइनस क्या करेगा, लेगा। बस इतना ही आपको ध्यान रखना है साथियों। इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, वैद्युत पवन किसे कहते हैं? तो वैद्युत पवन क्या होता है, इसका भी हमने आंसर लिखा है। देखिए वैद्युत पवन एकदम सिंपल है दोस्तों। जब किसी चालक तार को नंगी अवस्था में रखा जाता है, अर्थात उसमें कोई भी सुरक्षा कवच नहीं लगा होता है, तब वायु के कण से लगातार टकराते रहते हैं, जिससे उसका कुछ न कुछ आवेश जो है वो व्यर्थ चला जाता है, जिसको इस प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है कि वायु के कणों द्वारा आवेश के बाहर जाने की क्रिया। भाई वायु के कण लगातार उससे टकराएंगे और टकराएंगे तो कुछ ना कुछ आवेश वो बाहर लेकर के ही जाएंगे। तो जो आवेश बाहर जाता है तो आवेश के बाहर जाने की जो क्रिया है वो क्या कहलाता है, संवहन विसर्जन कहलाता है। और वायु की इस प्रकार की जो संवहन विसर्जन के माध्यम से जो धारा बहती है, जिसको हम संवहन धारा कहते हैं, यही संवहन धारा क्या कहलाती है, विद्युत पवन कहलाती है। यही क्या कहलाती है, विद्युत पवन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, 6400 किलोमीटर त्रिज्या वाली पृथ्वी की विद्युत धारिता माइक्रोफैराड में ज्ञात कीजिए। आपको दे दिया गया है पृथ्वी की त्रिज्या जो कि चौंसठ सौ किलोमीटर है और उसकी धारिता आपको ज्ञात करना है। तो उसकी धारिता ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना है, एकदम सिंपल है। सबसे पहले हमको ये जानना है कि पृथ्वी का आकार किस प्रकार से है, क्योंकि अलग-अलग संधारित्र की धारिता अलग-अलग होता है, गोली की अलग होगी, बेलनाकार का अलग होगा। तो यहाँ पर चूंकि पृथ्वी जो है गोलाकार होता है, अर्थात आपका जो धारिता का सूत्र लगेगा वो किसके लिए लगेगा, गोलीय संधारित्र की धारिता का। तो किस प्रकार से लगेगा, आइए उसको देखते हैं। तो हमने लिख रखा है उसको, पृथ्वी की त्रिज्या आर आपको दिया गया है कितना, 6400 किलोमीटर के रूप में। चूँकि पृथ्वी गोलाकार होता है तथा गोली चालक की जो धारिता होती है वो कितना होता है, सी बराबर four pi epsilon zero R farad में होता है। इसलिए हम क्या कर सकते हैं, पृथ्वी की विद्युत धारिता निकालने के लिए केवल इस जो सूत्र है इसमें आर, आर क्या चीज़ है, त्रिज्या है, गोली चालक की त्रिज्या है। यहाँ पर गोली चालक की जगह हम पृथ्वी की त्रिज्या का वैल्यू पुट कर देंगे तो आर की जगह हमारा जो क्वेश्चन है उसमें दिया गया है 6400 किलोमीटर तो हम उसको यहाँ लिख देंगे। और जब ये अभी आपका मिलेगा किसमें, फैराड में, क्वेश्चन में हमको स्पष्ट रूप से बोला गया है कि आपको माइक्रो फैराड में बताना है, तो इसको माइक्रो फैराड में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, दस की घात माइनस छः से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये फैराड बदल जाएगा माइक्रो फैराड में। लास्ट में हम क्या करते हैं, ये जो चार है उसका एक चौंसठ से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो चौंसठ चौक हो जाता है दो सौ छप्पन। इसमें से दो घात जो है कम कर देंगे इस जीरो की वजह से, तो ये हो जाएगा दस घात माइनस चार पाई एप्सिलॉन जीरो जैसे का तैसा माइक्रो फैराड। तो ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर। इसके बाद हम देखते हैं इसके क्वेश्चन नंबर एट को। तो क्वेश्चन नंबर एट में आपको क्या दे दिया गया है, एक परिपथ दे दिया गया है और इस परिपथ की आपको क्या करनी है, तुल्य धारिता ज्ञात करनी है। तो इस परिपथ की तुल्य धारिता ज्ञात करने के लिए हमको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। सबसे पहले तो जो संरचना है वो आपको बना लेना है। तो इसका जो संरचना है देखिए, ये आपको इस टाइप का दिया गया है, एक सिरा ए है, दूसरा सिरा बी है। यदि इसी को देखा जाए तो हम इसका जो आ, संशोधित परिपथ है वो हमने यहाँ पर बनाया है। तो ए को यदि ये सिरा, बी का ये सिरा हो तो देखेंगे ए और बी दोनों जो है आपका है। अब ए से ये भी जुड़ा हुआ है, ए से ये भी जुड़ा हुआ है और ए से ये भी जुड़ा हुआ है। इसी प्रकार से बी से देखेंगे तो ये भी जुड़ा है, बी से ये भी जुड़ा है। इस बीच वाले पद से ये दोनों जुड़ गया। वैसे ही ये डायरेक्ट जुड़ा है और ये इनडायरेक्ट रूप से दोनों से जुड़ा हुआ है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि ए वाला सिरा भी तीनों संधारित्र से जुड़ा है और बी वाला सिरा भी तीनों संधारित्र से जुड़ा है। तो उसको हम संशोधित रूप में इस प्रकार से लिख सकते हैं। और ये जो संशोधित रूप है ये समांतर क्रम संयोजन कहलाता है। तो हम उसको इस प्रकार से बना सकते हैं। चूँकि सभी संधारित्र जो है समांतर क्रम में है, इसलिए समांतर क्रम संयोजन में ए और बी के बीच तुल्य धारिता जो है वो क्या हो जाएगा, सूत्र आपको मालूम होगा, सी इक्वल होता है C one plus C two plus C three. तो यहाँ आपको दिया गया है कि तीनों संधारित्र का जो धारिता है वो कितना है, दो माइक्रो फैराड है। तो हम यहाँ पर तीनों को यहाँ लिख करके जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा सी बराबर सिक्स म्यू एफ, मतलब सिक्स माइक्रो फैराड। ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर एट। इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन जो है थोड़ा बड़े रूप में दिया गया है, इस रूप में है। चित्र में किसी एक समान स्थिर विद्युत क्षेत्र में तीन आवेशित कणों के पथ चिन्ह दर्शाए गए हैं। देखिए यहाँ पर तीन आवेशित कणों के पथ बता दिया गया है। अब इसमें ये स्पष्ट है कि ये जो है, जो एरो का साइन, ये वाला एरो का साइन है, ये आपको किसको बताता है, एक समान विद्युत क्षेत्र को, जो कि किस रूप में है, स्थिर विद्युत के रूप में है। और ये जो कण है ये इधर जा रहा है, ये दूसरा कण भी इधर जा रहा है, ये तीसरा कण जो है इधर आ रहा है। तो जब ये कण ऊपर की ओर जा रहा है और ऊपर यहाँ पर हम देखेंगे क्या है, धनावेश है, तो धनावेश की ओर जो कण जाएगा हम जानते हैं कि उस पर आवेश जो है ऋणावेशी होगा, क्योंकि ऋणावेश ही धनावेश की ओर अग्रसित होगा, आगे की ओर बढ़ेगा, आकर्षित करेगा। जबकि ये जो दूसरा वाला भाग है ये माइनस आवेश की ओर जा रहा है, तो माइनस आवेश की ओर कौन जाएगा, जो धनावेश होगा। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि इसमें ऋणावेश की मात्रा जो है ज़्यादा है और धनावेश की मात्रा कम है। लेकिन चूंकि ये स्थिर विद्युत क्षेत्र है और एक समान है, तो एक समान क्षेत्र में सभी पर आवेश की मात्रा उतना ही होता है और ये दोनों का जो चिन्ह होगा वो ऋणावेश हो जाएगा, जबकि इसका जो चिन्ह होगा वो क्या हो जाएगा, ऋणावेश हो जाएगा, सॉरी धनावेश हो जाएगा। तो ये दोनों ऋणावेश और ये धनावेश, अब इसकी मात्रा ज़्यादा दिख ही रहा है बस, तो इसी की जो संहति है वो क्या हो जाएगी, अनुपात में अधिक हो जाएगा। तो इसको हम बोल सकते हैं कि दो अनुपात एक में है। बस इसका इतना ही आंसर होगा जो कि आपको तीन नंबर में दिया गया है। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो क्या है, गॉस के प्रमेय की सहायता से लंबे ऋजुरेखी धारावाही चालक तार के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक स्थापित कीजिए। तो, तो यहाँ आपका क्या बोला जा रहा है, अनंत लंबाई के सीधे आवेशित तार के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना है, इस प्रकार से एक चित्र बनाना लेना है। इस चित्र में हम मान लेते हैं कि ये जो तार है दिख रहा है ये एल अनंत लंबाई का एक चालक तार है, जिस पर प्रति एकांक आवेश पर पृष्ठ घनत्व जो है कितना है, लैम्डा है, और इसके किसी बिंदु से आर दूरी पर एक बिंदु क्या है, P है, जिस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। तो इस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना है, इस प्रकार से एक चित्र बेलनाकार आकार का आपको बना लेना है और इस बेलन का को तीन भाग में बांट दिया जाएगा, एस वन, एस टू और एस थ्री। तो उसी के बारे में यहाँ पर पढ़ते जाते हैं और काम करते जाते हैं। तो देखिए, उस पर माना अनंत लंबाई का एक सीधा आवेशित तार एल है, उस पर एक समान रैखिक आवेश घनत्व प्रति एकांक लंबाई पर कितना है, लैम्डा है। इस तार से आर दूरी पर एक बिंदु P है जिस पर विद्युत क्षेत्र आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। तो तार L को आप क्या मानेंगे, अक्ष मानकर आर त्रिज्या और L लंबाई का एक आपको क्या बना लेना है, बेलन खींच लेना है, जो कि हमने पहले ही खींच लिया। इस बेलन का बंद पृष्ठ जो है किसके समान व्यवहार करेगा, एक गौसी पृष्ठ की तरह कार्य करेगा। और इस बेलनाकार गौसी पृष्ठ को हम क्या कर सकते हैं, तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। तो तीन भाग हमने यहाँ पर पहले ही चित्र में बताया, ये एक भाग, ये दूसरा भाग और ये तीसरा भाग, उसी को यहाँ पर फिर बताया जा रहा है। तो यहाँ लिखा गया है समतल वृत्तीय पृष्ठ एस वन, वक्र पृष्ठ एस टू और समतल वृत्तीय पृष्ठ एस थ्री, जिसको बुक में भी चित्र के माध्यम से आपको बताया गया है। तो किस प्रकार से बताया गया है यहाँ पर देखेंगे चित्र में। तो इस प्रकार से इसको तीन भाग में बांट दिया गया है, एस वन, एस टू और एस थ्री में। तो यहाँ क्या लिखा है, सममिति से वक्र पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर विद्युत क्षेत्र का जो परिमाण है वो क्या होगा, समान होगा, तथा दिशा भी बेलन की त्रिज्यीय दिशा में किधर होगी, बाहर की ओर। तो यहाँ पर देखेंगे इसकी भी दिशा बाहर है, इसकी दिशा भी बाहर है और इसकी दिशा भी बाहर होगी। इस प्रकार से यदि बेलन के वक्र पृष्ठ पर एक क्षेत्रफल अवयव हम क्या करें, डी एस की कल्पना करें या डी एस लें, तो यहाँ पर हमने एक छोटा सा अल्प पृष्ठ लिया है डी एस, तो इसकी जो दिशा है वो भी किधर होगी, त्रिज्यीय दिशा में बाहर की ओर होगी। अब इसकी दिशा भी बाहर है, इसकी दिशा भी बाहर है, तो हम देख सकते हैं डी एस और ई दोनों की दिशाएं क्या हो जाएगी, एक समान हो जाएगी। और जब दोनों की दिशा एक समान होगी तो इनके मध्य बनने वाला जो कोण होगा वो जीरो डिग्री होगा। तो यहाँ पर अब यदि आपको गॉस का प्रमेय याद है तो गॉस के प्रमेय से ये आपको मिल जाएगा। अतः वक्र पृष्ठ एस टू से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स बंद पृष्ठ का रैखिक समाकलन ऑफ ई डी एस बराबर क्या हो जाएगा, ये सदिश का जो चिन्ह हटेगा तो यहाँ पर क्या लग सकता है, कॉस जीरो। अब यहाँ से क्या होना है, कॉस जीरो का वैल्यू वन होगा तो ये केवल ई डी एस बचेगा। यहाँ से ई को निकाल देंगे बाहर तो केवल क्या बचेगा, बंद पृष्ठ का रैखिक समाकलन ऑफ डी एस। चूँकि ये पूरा का पूरा जो पृष्ठ है ये वक्रीय पृष्ठ है, किसका, बेलन का। इसलिए हम यहाँ पर ये बता सकते हैं कि ये जो डी एस है ये ज़्यादा से ज़्यादा बेलन के वक्र पृष्ठ के बराबर होगा। तो ये जो टू पाई आर एल है ये बेलन के वक्र पृष्ठ का सूत्र है, जिसको यहाँ पर नीचे बता दिया गया है, जहाँ बन पृष्ठ का रेखीय समाकलन ऑफ डी एस बराबर होता है टू पाई आर एल, जो कि क्या चीज़ है, बेलन का वक्र पृष्ठ। अब ये तो अभी शुरुआत मिला। इसके बाद समतल वृत्तीय पृष्ठ एस वन और एस टू जो है क्या है, विद्युत क्षेत्र के समांतर है, समांतर है जो कि, तो उनके मध्य बनने वाला जो कोण होगा वो 90 डिग्री होगा। और हम इस सूत्र में यदि जीरो की जगह 90 डिग्री रखें तो कॉस 90 का वैल्यू होता है जीरो। तो इस आधार पे ये अभी केवल किसका मिला हमको, एस टू का मिला। एस वन और एस थ्री का जो विद्युत क्षेत्र है वो क्या हो जाएगा, या विद्युत फ्लक्स जो है शून्य हो जाएगा। तो उसके बारे में यहाँ पर बता दिया गया है कि एस वन और एस थ्री से गुजरने वाला विद्युत फ्लक्स का वैल्यू जो है क्या हो जाएगा, शून्य। तो आपको कुल विद्युत फ्लक्स क्या मिलेगा, फाई ई बराबर zero plus E into two pi R L plus zero. अब ये जीरो का कोई वैल्यू नहीं रहेगा, तो ये आपका केवल क्या बचेगा, E into two pi R L बचेगा। अब गॉस का प्रमेय लगा देना है, तो गॉस का प्रमेय क्या है, फाई ई बराबर होता है क्यू अपन एप्सिलॉन जीरो। तो इसको नाम दे दिया गया समीकरण एक और इसको नाम दे देंगे समीकरण दो। अब हम देख सकते हैं कि ये भी क्या है, फाई ई है और ये भी क्या है आपका फाई ई है। तो बायां पक्ष दोनों के बराबर है, तो दायां पक्ष भी क्या होगा, बराबर होगा। तो E into two pi R L बराबर हो जाएगा क्यू अपन एप्सिलॉन के, और इस ई को छोड़कर बाकी सबको हम क्या कर देंगे, पक्षांतर। तो इस रूप में ये दोनों आपका बराबर है। यहाँ पर हम क्यू की जगह क्या रख दे रहे हैं, लैम्डा एल, और क्यू की जगह लैम्डा एल रखेंगे। उसके बाद फिर टू पाई आर एल को क्या कर देंगे इधर पक्षांतर। तो लैम्डा एल रखने के बाद एल और एल तो आपका कट जाएगा, तो जो बचेगा वही आपका क्या हो जाएगा आंसर इस रूप में। तो हमने रखा lambda L by epsilon zero हो जाएगा, E into two pi R L, इसको कर दिए इधर पक्षांतर, तो एल और एल कटने के बाद जो आया वो आपका क्या होगा, सीधे आवेशित तार के समीप किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र का परिमाण का व्यंजक। आप चाहें तो इसको सदिश रूप में लिख सकते हैं, वैसे यही आपका मुख्य आंसर है। इसके बाद हम देखते हैं आपका लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, ये गॉस के प्रमेय का ही अनुप्रयोग का दूसरा भाग है, इसको आप लोग अध्ययन करेंगे और यदि समझ में ना आए तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, मैं इसके लिए भी आपको एक अलग से वीडियो बना दूंगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, समांतर प्लेट संधारित्र में संचित ऊर्जा से आप क्या समझते हैं, संधारित्र में संचित ऊर्जा हेतु व्यंजक प्राप्त कीजिए। तो आइए हम देखते हैं संधारित्र में संचित ऊर्जा के लिए व्यंजक।
तो संधारित्र में संचित ऊर्जा के लिए हमको क्या करना है, सबसे पहले हम जानते हैं कि कोई भी संधारित्र है उसको यदि हमको आवेशित करना है तो आवेशित करने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, कार्य करना पड़ता है। और यही कार्य क्या होता है, संधारित्र में उसकी स्थिति ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। तो हम मान लेते हैं, चूँकि संधारित्र में दो प्लेटें होते हैं, तो हम मान लेते हैं कि किसी क्षण संधारित्र की जो पहली प्लेट है उस पर आवेश कितना है, स्मॉल क्यू, तथा जब इसमें क्यू होगा तो दूसरी प्लेट में हम जानते हैं कि उसका विपरीत आवेश होता है, मतलब माइनस क्यू। तब उनके बीच जो विभवांतर का सूत्र होता है V equal क्या होता है, क्यू बाई सी, जहाँ सी क्या चीज़ है, संधारित्र की ढालता है। अब यहाँ पर हम V की जगह V डैश का यूज कर रहे हैं, क्योंकि ये अभी सामान्य विभवांतर है, कम ही है। अब मान लें कि इस समय पर एक अतिरिक्त आवेश हम क्या करते हैं, दूसरी प्लेट से पहली प्लेट तक लाते हैं, और वो अतिरिक्त आवेश कितना है, डी क्यू हो। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, अतिरिक्त कार्य करना पड़ेगा। तो कार्य बराबर क्या होता है, विभव गुणा आवेश। विभव का ये जो हमने सूत्र निकाला क्यू बाई सी, इस वैल्यू को बस यहाँ पर क्यू बाई सी के रूप में रख देंगे। तो ये अभी केवल इस डी क्यू छोटे आवेश को दूसरी प्लेट से पहली आवेश तक, पहली प्लेट तक लाने में किया गया कार्य है। इस प्रकार से हम संपूर्ण आवेश को दूसरी प्लेट से पहली प्लेट तक लाएंगे तो शुरुआत में आवेश जो है शून्य होता है और अंतिम में जो आवेश होगा वो क्या हो जाएगा, मान लेते हैं क्यू है। तो संपूर्ण आवेश को स्थानांतरित करने में किया गया कार्य का जो सूत्र हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारा, W इक्वल समाकलन ऑफ जीरो से Q, Q by C D Q हो जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, जिसका समाकलन नहीं होगा उसको निकाल देंगे बाहर। तो यहाँ से वन बाई सी जो है बाहर हो जाएगा इस रूप में, तो बचेगा क्या, जीरो से लेकर के क्यू और क्यू डी क्यू, इसका हमको क्या कर देना है समाकलन। तो इसका समाकलन क्या होगा, क्यू डी क्यू का समाकलन होता है क्यू स्क्वायर बाई टू, और ये जो लिमिट है जीरो से क्यू ये इस प्रकार से लग जाएगा। अब एक बार ऊपर वाला वैल्यू आता है इस क्यू की जगह और एक बार नीचे वाला वैल्यू, तो नीचे वाला जब वैल्यू आएगा तो वो जीरो ही हो जाएगा। तो ऊपर वाला वैल्यू हम यहाँ पर रख देते हैं, तो ये क्या जाएगा वन बाई सी, और ऊपर का वैल्यू रखेंगे तो Q square by two minus, जब जीरो रखेंगे तो जीरो बाई टू होगा, जिसका कोई वैल्यू नहीं है तो उसको हमने यहाँ पर जीरो ही लिख दिया है। इसके बाद ये जब बाहर निकलेगा तो क्या हो जाएगा, one by two Q square by C के रूप में हो जाएगा। तो ये आपका हो जाएगा किसी संधारित्र में संचित ऊर्जा। इसके बाद ओम के नियम का उपयोग करते हुए और संधारित्र का उपयोग करते हुए आप इसको अन्य दो सूत्रों के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। यदि आप C equal जो है दूसरा सूत्र लिखें, यदि हम Q इक्वल लिख दें C V, Q equal C V, तो यदि यहाँ पर हम Q की जगह इस सी वी को रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, कार्य जो है W इक्वल Q की जगह सी वी रखेंगे तो वन बाई टू तो जैसे का तैसे ही रहेगा, Q की जगह आ जाएगा सी स्क्वायर वी स्क्वायर हो जाएगा, C square V square by में ऑलरेडी क्या है सी है, तो एक बार सी और सी कटेगा तो आपका जो सूत्र होगा वो क्या हो जाएगा, one by two C V square हो जाएगा। और यदि इसी प्रकार से हम सी की जगह रखें क्यू बाई वी, यहीं से यदि इस वी को क्या कर दें इधर पक्षांतर, तो आपको क्या मिलेगा Q by V equal C मिलेगा। तो यहाँ पर यदि हम सी की जगह क्यू बाई वी रखेंगे तो क्यू और क्यू कट जाएगा और वी चला जाएगा ऊपर किस रूप में, इस रूप में डब्लू बराबर इस वी को इधर पक्षांतर करने पर Q by V equal C मिला। अब ये डब्लू है वन बाई टू जैसे का तैसा, क्यू स्क्वायर भी जैसे का तैसा रहेगा, और ये जो सी है इसकी जगह हम क्या रख देंगे क्यू बाई वी, तो ये क्यू बाई वी है, क्यू और क्यू एक बार कटेगा और वी चला जाएगा ऊपर, तो आपको क्या मिलेगा one by two Q V. तो यही सब आपका क्या है, संचित ऊर्जा का सूत्र है। एक सूत्र आपका ये मिल जा रहा है, दूसरा सूत्र आपको ये मिला, तीसरा सूत्र आपको ये मिल जाएगा। इस प्रकार से संधारित्र की संचित ऊर्जा का सूत्र मिल जाएगा। इसके साथ ही साथ आपको अथवा में भी कुछ प्रश्न दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको क्या लिखा है, संधारित्र किसे कहते हैं, समांतर प्लेट संधारित्र के बीच टी मोटाई का कोई माध्यम रखा गया है, संधारित्र की धारिता हेतु व्यंजक प्राप्त कीजिए।